विवाहिता को नंगा कर पती ने बेरहमी से पीटा, देवर ने किया जबरन बलातकार माया पुर्थाने का मामला शिवपुरी जुले के माया पुर्थाना शेतर के अंतरगत आने वाले गाउं की एक महिला ने स्पी से शिकायत करते हुए बताया कि उसकी शादी दो साल पहले हुई थी, वहीं दो साल पहले शादी के बाद से ही लगतार देहच की मांग की जाने लगी और पती द्वारा कहा जाने लगा कि एक लाक रुपे पिता से लेकर आओ, जिसका अब विरूत महिला ने किया, तो नंगा कर महिला को पती ने पीट दिया जानकारी के अनुसार माया पुर्थाना शेतर के अंदर गात आने वाले ग्राम पीपल केड़ा की महिला ने स्पी से शिकायत करते हुए बताया कि 25 मही 23 को रातरी करीब 11 बचे अपने गर पर सो रही थी तबी उसका पती आया और कहने लगा कि एक लाक अपने पिता से लेकर आओ, महिला ने जम मना किया तो पती द्वारा महिला को नगन कर पीटा गया वहीं उसके डेड़ तोला सोने का हाट जमकी सही तनी सोने चांदी का पहनने का समान उसे छुडा लिया और उसे सास ससुर जेट जेठानी सभी ने प्रताडित किया और मार पीट की उसके बाद उसने अपने भाई को फोन करके बुलाया महिला अपने माई के चली गई महिला ने बताया कि उसके बाद भी पंच जोड का राजी नामा किया लेकिन लोग नहीं मान रहे थे महिला ने बताया कि उसके देवर ने आच से तीन चार माँ पहले उसके साथ बलात कार किया लेकिन इसके शिकायत इसलिए नहीं की गई कि घ गर की बात है घर में ही रहे वहीं सभी ससुरालियों द्वारा प्रितारिक किया जा रहा है और धमकी भी दी जा रही है मैला ने एस पिसे नियाय की गुहार लगाई है समस्याय लेकर आए हमारे सस्राल वाले हमारे लिए परेशान करते हैं दहज लेकर आना तेरे फिताजी ने कम दहज दिया था साधी को उतने साल हो गए आपके लिए? साधी को दो साल हो गए परेसान कर रहे हैं तीसरी बार गईे मैं सादी से 5-6 बार मारおお mai मेरी है कि साधी में पहले देजिया है यह नहीं मालों नहीं पहले तो के दिया था उतना 08 अपने उसके लिए हमारे हस्पेंट ने वेज़ दिया था हमारे छोटे देवर के लिए भाजाने का उन्हें पूरा मामला किया है के इन्हें कुछ ना कुछ ना कुछ कारण उंचक लगा के भगा दे तो पुलत कर ता आप के तो पांच महिने बाद साधी पांच मैंने जिकाई़ पती वगरा या अपने शुसराली दिवेंसे की नहीं की तर यह सुसा की समझाता हो जाएगा घर में ही रहना लेकिन उन्हें तो भगानी का बूल दिया तो इसके बाद और सम्मन बनाई उसने देवन्हें की बार बना चेख नहीं यह कई बार यह कि बार हां पिर आपको माई की कब गई थी मै उन्हें मार्कीट की ती तर शाथ बाद दिन बाद अब आप क्या चाहते हैं अब हम यह चाहते हैं कि अच्छे से हमारे लिए रखें या नहीं हमारा पूरा दहेज बापिस देदें नहीं हूई है